हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आप अपने आने वाले exam की तैयारी जबरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, आप सभी के लिए पंजाब में नई भर्ती निकली है, बहुत अच्छी वैकेंसी है आप सभी के लिए, सरकारी नौकरी है, गवर्नमेंट जॉब है। पूरी डिटेल दोस्तों आपको इस वीडियो में मिलने वाली है और यदि आप इसका जो नोटिफिकेशन है वो पढ़ना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम ग्रुप पे भी मैं पीडीएफ शेयर कर दूंगा इसकी। और जो ऑफिशियल नोटिस है वो आपका दोस्तों पंजाबी लैंग्वेज में है, मैंने इसका इंग्लिश में कन्वर्ट करके आपके सामने यहाँ पे प्रस्तुत कर दिया है। पूरी एक एक चीज आपको यहाँ पे मिलने वाली है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है इसके लिंक का, ऑफिशियल नोटिस का, ठीक है, और डिटेल्ड का, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देख लेते हैं, सारी चीजें सही दिखाई दे रही है ना आपको? एक बार COMMENT कर दीजिए यहीं पर रुके कि सारी चीजें आपको सही दिखाई दे रही है ना यहाँ पे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपके फॉर्म 5 अप्रैल से शुरू हो रहे हैं, 5 अप्रैल से आपके फॉर्म शुरू हो रहे हैं इस भर्ती के लिए। लास्ट डेट 26/4 है, 26 अप्रैल लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, ठीक है। और फीस आप उनतीस तारीख तक, फीस 29 तारीख तक जमा करा सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं जी। और ये एजुकेशन बोर्ड में दोस्तों ये जो भर्ती निकली आपकी एजुकेशन बोर्ड की ये भर्ती है, किसकी है? एजुकेशन बोर्ड की, ठीक है, शिक्षा विभाग की ये भर्ती है आपकी, ठीक है ना। टोटल जो इसमें पोस्ट है दोस्तों, टोटल जो पोस्ट है इसके अंदर वो 750 है। कितनी है? 750 वैकेंसी है इसके अंदर। आपको कितनी वैकेंसी चाहिए? सिर्फ एक, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अब आती है क्वालिफिकेशन की बात, यहाँ पे दोस्तों अब आती है क्वालिफिकेशन की बात। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे इन्होंने क्वालिफिकेशन साफ साफ लिख रखी है कि एक तो आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, क्या होना चाहिए? ट्वेल्थ पास होने चाहिए दोस्तों। दूसरा क्या होना चाहिए? आपके पास 2 साल का डिप्लोमा होना चाहिए। क्या होना चाहिए? 2 साल का डिप्लोमा होना चाहिए लाइब्रेरी साइंस में। किसमें? लाइब्रेरी साइंस में। ये डिप्लोमा आप कहां से कर सकते हो दोस्तों? आपने नहीं कर रखा होगा और कर भी रखा होगा, यदि कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, आप इस वैकेंसी के लिए जरूर अप्लाई कर लेना। यदि आपने नहीं कर रखा है तो दोस्तों ये डिप्लोमा आपको कहाँ से करना है मैं आपको आज बताने वाला हूँ इसी वीडियो में, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा, क्योंकि ऐसी भर्तियां आती रहती है, आपके पास ये डिप्लोमा नहीं होता है, आप अप्लाई नहीं कर पाते, और बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके पास ये डिप्लोमा नहीं है और ये वैकेंसियां खाली रह जाती हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों क्वालिफिकेशन आपने देख ली, ट्वेल्थ प्लस में आपका दो साल का ये डिप्लोमा होना चाहिए दोस्तों, ठीक है, लाइब्रेरी साइंस का। तो दोस्तों यहाँ पे ये डिप्लोमा दो साल का लिख रखा है, टू ईयर का, लेकिन ये हो सकता है बाय मिस्टेक लिखा हो, क्योंकि लाइब्रेरी साइंस का डिप्लोमा लगभग मैंने जितने भी संस्थान देखे हैं एक साल का कोर्स करवाती है, एक साल का डिप्लोमा करवाती है। ठीक है, इस बात का एक बार थोड़ा आप ध्यान दे लेना। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों पे स्केल कितना रहेगा दोस्तों, पच्चीस हजार पांच सौ रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। कितनी? पच्चीस हजार पांच सौ रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। ठीक है, और अलग से अलाउंस भी आपको दिए जाएंगे। सैलरी अच्छी खासी है, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों बात आती है एज लिमिट की। क्या आती है? एज लिमिट की। <laughs> एज की काउंटिंग एक एक दो हजार इक्कीस इस डेट को की जाएगी कि आप कितने साल के होते हो। ठीक है, उसके बाद में मिनिमम अठारह साल, ठीक है, और सैंतीस साल, मिनिमम अठारह मैक्सिमम सैंतीस साल। ठीक है जी, जो एससी कैंडिडेट है उनको और जो बीसी कैंडिडेट है उनको बयालीस साल मैक्सिमम एज में छूट यहाँ पे दे रखी है। यहाँ पे दोस्तों अब बात कर लेते हैं फीस की, कितनी कितनी फीस लगेगी। तो जनरल कैटेगरी की दोस्तों हजार रुपए फीस है। किसकी? जनरल कैटेगरी की हजार रुपए फीस है। एससी बीसी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन ईडब्ल्यूएस इसकी ढाई सौ रुपए फीस है। ठीक है, क्या है? ढाई सौ रुपए फीस है। उसके बाद में जो एक्स सर्विसमैन है, जो डिपेंडेंट है, फिजिकली हैंडीकैप जो डिपेंडेंट है उसके दो सौ रुपए है, और जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है उसके यहाँ पे पांच सौ रुपए दोस्तों। ये आपकी फीस रहेगी। फीस आपको ऑनलाइन ही जमा करवानी है, फीस आपको ऑनलाइन ही जमा करवानी है। ठीक है, आगे चलते हैं जी, सिलेक्शन प्रोसेस। तो सिलेक्शन प्रोसेस देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है। तो ऑब्जेक्टिव टाइप आपका क्या रहेगा? रिटन टेस्ट रहेगा। ऑब्जेक्टिव टाइप आपका रिटन टेस्ट इसमें आपका लिया जाएगा पहले। उसके बाद में क्या है, exam में, exam में जो मेरिट, exam बेस पे मेरिट तैयार की जाएगी, ठीक है, उसके बेस पे फिर एक कॉमन मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी।
जो हर कैटेगरी के लिए रहेगी, ठीक है, फॉर ईच कैटेगरी, ठीक है। और 40% दोस्तों नंबर लेना अनिवार्य है। ऑब्जेक्टिव टाइप जो टेस्ट होगा ना आपका, 40% नंबर लेना अनिवार्य है, अदरवाइज आपको आगे के सेक्शन में नहीं भेजा जाएगा, आगे के प्रोसेस में नहीं भेजा जाएगा, ठीक है। और आगे चलते हैं जी। दोस्तों किसी को फार्म बनाने में दिक्कत आ रही है ना, तो आप इन नंबरों पे कॉल कर सकते हो। क्या है, इन नंबरों पे आप कॉल कर सकते हो वर्किंग आवर में, वर्किंग डे में, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या क्या बता दिया, साढ़े सात सौ वैकेंसी है, पोस्ट का नाम है लाइब्रेरियन। क्या है, पोस्ट का नाम है लाइब्रेरियन, स्कूल लाइब्रेरियन, ठीक है। साढ़े सात सौ वैकेंसी है, बारहवीं पास होना चाहिए और साथ में आपका दो साल का डिप्लोमा होना चाहिए लाइब्रेरी साइंस का, ठीक है। साथ में दोस्तों दसवीं में आपकी इंग्लिश सब्जेक्ट आपके पास एक जरूर होना चाहिए, सॉरी पंजाबी, पंजाबी सब्जेक्ट एक आपके पास जरूर होना चाहिए। पंजाब की मैक्सिमम भर्तियों में दोस्तों क्या है, पंजाबी सब्जेक्ट मांगा जाता है पंजाब की भर्तियों में, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें, ये भी आपके पास जरूर होना चाहिए। लास्ट डेट मैंने बता दी आपको, ठीक है। और पांच तारीख से सारा फार्म्स आपके शुरू हो रहे हैं, पांच अप्रैल से। फीस मैंने आपको बता दी, सारी चीजें मैंने आपको बताई दी है। तो ये तो दोस्तों भर्ती थी। अब आती है दोस्तों आपको बैचलर जो सॉरी दो जो डिप्लोमा है लाइब्रेरी साइंस का, वो कहाँ से कर सकते हो आप? तो दोस्तों इग्नू से, क्या है, इग्नू से आप इसका घर बैठे डिप्लोमा कर सकते हैं इग्नू से, ठीक है। एमडीयू वगैरह भी करवाती है, इग्नू का मैंने खुद फार्म भरा है, तो इग्नू से आप ट्राई कर सकते हैं, घर बैठे आप डिप्लोमा हो सकता है ये लाइब्रेरी साइंस का। तो दोस्तों ये भर्ती थी सारी, उम्मीद करता हूं आपको ये सारी चीजें समझ में आई है। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।